दोस्तो आईपिल दोजार चोईस का ओक्षन 19 दिसम्बर को हमें दुबाई से लाइव देखने को मिलेगा और ओक्षन में यहाँ पर लगभग आच साल बाद मिचल स्थाक ने अपने आपको रेजिस्टर्ड किया और ओक्षन में रेजिस्टर्ड होते ही इनकी यहाँ पर अपने आपको रेजिस्टर्ड किया और ओक्षन में दो क्रोड सिन की बोली शुरूगी जो कि 12-14 कितने भी करोड तक है जा सकती हो सकता आट-जस करोड भी बिग जै लेकिन मोस्ट प्रोबली आपर 10-12 करोड तो वैसे भी इनकी बिल जाएगी अब बात करते हैं टीमों के पर से कुंसी टीम के बात करोड पर से अब बात करते हैं यहापर इनको ऊक्षन से पेले कौनसी पाच टीमों अपरोच किया तो उन पाँच में से कौनसी टीम कितने करोड में इनको खरीदी कौनसी टीम इनको यहापर यहापर शोरिटी दे चुकी है लेकिन उससे पेल आपको बता दीक आप यही वीडियो को रोग करें पहले टेलिग्राम चैनल को जोइन कर लेदा कि आप कौनसी टीम में जा रहे कौनसी पाच टीमों इनसे अप्रोच करी तो कोलकता चिनने गुजरात आर्सीबी देली कैपिटल से इन टीमों ने इनसे अप्रोच करी यहापर मुंबई, राजस्तान, लकनवी, इन टीमों का पर्स काफिका में और यहापर मिचल स्ताक इन टीमों के पर्स के अंत दाहिरे में नहीं आएंगे तो ये टीमों तो इनको तार्गेट वेसे भी नहीं करी ये टीम दूसरे गेंदवाजों के पीछे करेंटली है और यहाँ पर कोलकता चन्नाई गुजरात आर्सीब देली कैपिटल से इन टीमों ने मिचलिस्टाक के और यहाँ पर कोलकता ने तो इनके मेनेजर से कॉन्टेट कर रहा है इवन कोलकता की टीम ने यहाँ पर इनके साथ सारी डील डानों कर चुगि जाए पर कोलकता के इनके पीछे ओल आउड जाएगी चाहे 15 करोल、 20 करोड, 18 करोड जतनी प्राइस नहीं पर पैसे लगाए इन कोलकता के टिम के अवल एक सीजन के लिए इनको पर्चेस कर रही है अगले साल वैसे घेले साल 90 में आपर सबी टीम आपर बिल्ट करीगी तो इस वजा से कोलकता आफ ओल आउट इनके बिच जारी अपने पर्स में से यहाँ पर कोलकता 70-80% यानि 20 क्रोड तक इन पर खर्च करने का उते यार है तो कोलकता को ओक्षन में कोई भी टीम बीट नहीं कर पाईगी हाला कि चेन नहीं और आरसी भी यहाँ पर लड़े ही करें लेकिन पर 99% है कोलकता मिचल स्टाक जाते वे दिकरें वेशाँ आप कमेंट करके बता ही आपके अकूर्डिंग अखिर कोलकता का यह सई वेशला है या फिर नहीं इसके साथ आप डिस्क्रेट्शन बॉक्स कोल करें टेलिग्राम चैनल को जरूर जोइन कर लेकर आप आप टेलिग्राम जोइन नहीं कर तो आप बहुत कुछ मिस करने वाले हो इसके साथ यहमारी इस वीडियो कर लाइग और चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब